नमस्कार दोस्तों, मैं यश गौतम, आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों कैसे हैं आप सभी? मैं उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं जो प्रोफेशनल्स के बिल होते हैं उस पर टीडीएस की कैलकुलेशन कैसे की जाती है और कितना टीडीएस हमें काटना चाहिए, ठीक है, इसकी कैलकुलेशन क्या है, तो बहुत ही ईजी वे में मैं आपको समझाने वाला हूँ। तो ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, बने रहिए इस वीडियो के साथ। यदि अभी तक आपने मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए ऐसी ही बेनिफिशियल वीडियोस के लिए। तो दोस्तों चलते हैं वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ सेक्शन के बारे में, जो कि प्रोफेशनल्स पे जो टीडीएस काटा जाता है उसका सेक्शन है सेक्शन 194J। अब जो हमारे प्रोफेशनल होते हैं उस पर 10% टीडीएस काटा जाता है, ठीक है, और जो टेक्निकल सर्विसेज होती हैं उस पर 2%। अब कितनी अमाउंट पर कैसे काटा जाता है, तो तीस हज़ार रुपये ड्यूरिंग द ईयर, यानी कि एक साल में तीस हज़ार रुपये या उससे ज़्यादा के बिल होने पर तब टीडीएस की लायबिलिटी बन जाती है। टीडीएस आपको काटना होगा और उस टीडीएस को जमा कराना होगा। मैं उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा। अब जैसे मान लीजिए सीए प्रोफेशनल्स ऑडिट फी का एक बिल है, ठीक है, टैक्सेबल वैल्यू है या बेसिक वैल्यू है उसकी एक लाख रुपए, ठीक है, एक लाख रुपए पर सीए ने यहाँ पर 18% जीएसटी भी लगाया हुआ है, तो उसकी टोटल इनवॉइस वैल्यू कितनी होगी, एक लाख अट्ठारह हज़ार रुपये, यानी कि जो बिल है वो एक लाख अट्ठारह हज़ार रुपये का है। अब आपके मन में एक क्वेश्चन आ रहा होगा, क्या हमें टीडीएस एक लाख अट्ठारह हज़ार पर काटना है? तो आपको एक लाख अट्ठारह हज़ार पर नहीं काटना है। जो टीडीएस डिडक्ट किया जाता है वो किया जाता है टैक्सेबल वैल्यू पर, यानी कि जीएसटी टैक्स को हटाकर। अब जैसे कि टैक्सेबल वैल्यू या बेसिक वैल्यू कितनी है, एक लाख रुपए। अब जैसे मैं यहाँ पर लिख देता हूँ एक लाख रुपए, आपको और अच्छे से समझ में आएगा। अब एक लाख रुपए, जो हमारी एक लाख रुपए टैक्सेबल वैल्यू या बेसिक वैल्यू है, इस पर टेन परसेंट टीडीएस काटना है, ठीक है। तो हमने एक लाख का टेन परसेंट निकाला तो कितना आया, दस हज़ार रुपये। अब क्या हमें एक लाख रुपए सीए को पेमेंट करनी है? तो नहीं, आपको एक लाख रुपए नहीं, आपको इसमें पेमेंट करनी है नब्बे हज़ार, ठीक है। दस हज़ार रुपये तो आपने काट लिए, एक लाख में से दस हज़ार काट लिए, बचे कितने, नब्बे हज़ार रुपये। आपको यहाँ पर नब्बे हज़ार रुपये भी पेमेंट नहीं करना है, बल्कि इसमें जो जीएसटी टैक्स है अट्ठारह परसेंट वो भी ऐड करना है।
अट्ठारह हज़ार रुपये। अब नब्बे हज़ार प्लस अट्ठारह हज़ार, ठीक है, एक लाख आठ हज़ार रुपये। अब आपको जो सीए को पेमेंट करनी है वो कितनी करनी है, एक लाख आठ हज़ार रुपये, दस हज़ार रुपये काट कर। अब आपने जो दस हज़ार रुपये टीडीएस काटा है वो आपको इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में डिपॉजिट भी कराना होता है, ठीक है। तो उसका जो सेक्शन है वो है 194J। 194J में आपको दस हज़ार रुपये टीडीएस काटना होगा, ठीक है, और पैन के आधार पर आपको जमा करा देना है। मान लीजिए ये बिल है पचास हज़ार रुपये का, अब इस पर जीएसटी टैक्स लगाया अट्ठारह परसेंट, आई जी एस टी नौ हज़ार रुपये, तो टोटल बिल की जो वैल्यू है वो है उनसठ हज़ार रुपये। तो अब हमें इस पर टीडीएस काटना है। तो जैसे कि मैंने आपको बताया था, हम जो टीडीएस काटते हैं वो बेसिक वैल्यू या टैक्सेबल वैल्यू पर काटते हैं। तो हमारी बेसिक वैल्यू और टैक्सेबल वैल्यू कितनी है, पचास हज़ार रुपये। हम यहाँ पे पचास हज़ार रुपये लिख देंगे। अब पचास हज़ार पर हमें टीडीएस काटना है, कितना, टेन परसेंट। टेन परसेंट कितना टीडीएस हो गया, पाँच हज़ार रुपये, ठीक है। पचास हज़ार में से पाँच हज़ार रुपये माइनस करेंगे तो कितना आएगा, पैंतालीस हज़ार रुपये। क्या हमें पैंतालीस हज़ार रुपये पेमेंट करनी है? नहीं, इसमें हमें ऐड करना है नौ हज़ार रुपये। अब हमें पेमेंट कितनी करनी है, चौवन हज़ार रुपये। टोटल वैल्यू कितनी थी, उनसठ हज़ार रुपये, लेकिन हमें सीए को पेमेंट करनी है चौवन हज़ार रुपये, और जो हमारा पाँच हज़ार रुपये टीडीएस हमने काटा है वो हमें जमा करा देना है, ठीक है। मैं उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा। अब एक और एग्जाम्पल यहाँ पर हम ले लेते हैं। अब जैसे तीस हज़ार हमारी बेसिक वैल्यू है, अब इस पर अट्ठारह परसेंट जी एस टी टैक्स है, कितना, चौवन सौ रुपये। तो टोटल वैल्यू बिल की कितनी होगी, पैंतीस हज़ार चार सौ रुपये। अब जैसे यहाँ पर लिख देंगे हम तीस हज़ार रुपये। अब तीस हज़ार रुपये पर जो हमारी बेसिक वैल्यू है या टैक्सेबल वैल्यू है, इस पर टेन परसेंट इसका निकालेंगे तो कितना आएगा, तीन हज़ार रुपये, ठीक है। तो तीस हज़ार में से तीन हज़ार माइनस गए तो कितने हो गए, सत्ताईस हज़ार रुपये। तो कितने हो गए, सत्ताईस हज़ार रुपये। अब इसमें ऐड कर दिए चौवन सौ रुपये जीएसटी के, तो कितने हो गए, बिल हमारा कितने का है, पैंतीस हज़ार चार सौ रुपये का, लेकिन हमें जो पेमेंट करनी है वो कितनी करनी है, बत्तीस चार सौ रुपये। तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको बिल्कुल अच्छे से समझ में आ गया होगा। ये तो था प्रोफेशनल्स के लिए, ठीक है, जो टीडीएस की कैलकुलेशन करते हैं प्रोफेशनल्स के लिए। अब मैं आपको बताता हूँ टेक्निकल सर्विसेज के लिए, क्योंकि जो सेक्शन है वन नाइन्टी फोर जे ये प्रोफेशनल्स के लिए भी है और ये टेक्निकल सर्विसेज के लिए भी है। लेकिन टेक्निकल सर्विसेज के लिए जो टीडीएस काटा जाता है वो काटा जाता है टू परसेंट। कितना, टू परसेंट। तो अब मैं आपको यहाँ पर बताता हूँ टेक्निकल सर्विसेज के लिए, क्योंकि इसका भी सेक्शन वन नाइन्टी फोर जे है।
तो इसमें मान लीजिए जो टैक्सेबल वैल्यू या बेसिक वैल्यू है वो है कितनी, पैंतीस हज़ार रुपये। अब इस पर जीएसटी टैक्स हमारा अट्ठारह परसेंट लग गया, कितना, तिरसठ सौ रुपये। टोटल वैल्यू कितनी होगी, इकतालीस हज़ार तीन सौ रुपये की। अब हमें टीडीएस काटना है। ये मान लीजिए ये इनवॉइस है और इस पर हमें टीडीएस काटना है। कैसे काटेंगे, जो हमारी टैक्सेबल वैल्यू या बेसिक वैल्यू है पैंतीस हज़ार रुपये, ठीक है, यानी कि ये जो फीस होती है ना प्रोफेशनल, जैसे मान लीजिए ये सीए की प्रोफेशनल की जो फीस है ये तीस हज़ार रुपये ये है, लेकिन इस पर जीएसटी टैक्स लगा है, तो हम जो टीडीएस काटेंगे वो इस पर काटेंगे जो सीए की फ़ी है, ना कि जीएसटी टैक्स पर भी हमें टीडीएस काटना है, ठीक है। अब ऐसी अब हमें जो टीडीएस काटना है किस पर काटना है, जैसे टेक्निकल सर्विसेज की जो फ़ी है वो है पैंतीस हज़ार रुपये, लेकिन इस पर अट्ठारह परसेंट जी एस टी लगाए तो ये टोटल वैल्यू कितनी होगी, इकतालीस हज़ार तीन सौ रुपये की। तो हमें जो टीडीएस काटना है वो किस पर काटना है, इस पर, टैक्सेबल वैल्यू पर। तो जैसे मान लीजिए पैंतीस हज़ार रुपये है, ठीक है, अब इस पर हमें टीडीएस काटना है टू परसेंट, तो कितना आएगा, सात सौ रुपये। अब पैंतीस हज़ार में से माइनस करेंगे सात सौ रुपये, कितने हो गए, चौंतीस हज़ार तीन सौ रुपये। जीएसटी टैक्स इसमें ऐड कर देंगे तिरसठ सौ रुपये, तो हमारी ये कितनी होगी, चौंतीस हज़ार तीन सौ प्लस तिरसठ सौ, कितनी। अब हमें जो पेमेंट करनी है टेक्निकल सर्विसेज की वो चालीस हज़ार छः सौ रुपये करनी है। कितनी, चालीस हज़ार छः सौ रुपये। इस प्रकार हम टीडीएस की कैलकुलेशन करते हैं, किस पर, जो प्रोफेशनल्स के बिल होते हैं। तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा। तो ये वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में जो बताएं। वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कर दें और इस वीडियो को शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ। और यदि आप टीडीएस पर और वीडियोस चाहते हैं तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद जय भारत।